Hello students, this is your Hindi grammar class. Today our topic is भाशा लीपी और व्याकरन. भाशा, धर्ती पर मनुश्या ही भाशा बोल सकता है, अन्या प्रानी केवल आवाजे निकालते हैं, जैसे कोवा काम काम करता है, चिडिया चीची करती है, वे मनुश्या की तरह वाक्या नहीं बोल सकते, यानि धर्ती पर सिरफ जो हम लोग हैं, इंसान हैं, वही भाशा बोल स दूसरे को बताने के लिए भाशा का प्रयोग करते हैं मनुश्य मात्र शब्दों से वाक्या बनाता है और इन वाक्यों से अपनी बात दूसरों को कहा पाता है यानि हम वाक्यों से पूरा संटेंस बनाते हैं और वो संटेंस को हम दूसरों को बताते हैं या कहा पाते हैं जैस इसे हम अपने विचारों तथा भावों को दूसरों पर प्रकट करते हैं और दूसरों के विचारों तथा भावों को समझ सकते हैं उसे भाशा कहते हैं यानि भाशा एक ऐसा साधन होती है जिससे हम अपने मन के विचारों को बोल कर या लिख कर प्रकट करते हैं बाशा कितने व्यक्ति बोलता है तो दूसरा सुनता है और बात समझ लेता है कोई लिखकर अपनी बात दूसरे तक पहुंचाता है तो दूसरा उसे पढ़कर बात समझ लेता है सेकंड टॉपिक लिपी जब भी किसी भाषा को लिखा जाता है तो उसके लिए कुछ निश्चित चिन बनाए जाते हैं ये चिन वरन होते हैं इन वरनों के लिखने कोई धंको लिपी कहते हैं यानि जब भी कोई भाषा को लिखा जाता है यानि हम कोई भी भाषा को लिखते हैं तो उसके लिए कुछ चिन बनाए जाते हैं जिने हम क्या कहते हैं चिन को वर्न होते हैं इन वर्नों के लिखने के ढंग को यानि जो वर्न होंगे उसे हम किस तरह से लिखेंगे उस ढंग को लिखा गया है अंतर भाषा को लिखने का साधन लिपी कहलाता है हिंदी भाषा की लिपी देवनागरी है अंग्रेजी भाषा की लिपी रॉमन है उर्दू भाषा की लिपी अर्भी फार्सी है थर्ड टॉपिक है व्याकरन भाषा के शुद्ध रूप और उसके शुद्ध प हम व्याकरन कहते हैं जैसे समझने के लिए कभी-कभी हम गलत या अशुद भाशा का प्रियोग कर देते हैं कभी-कभी क्या होता है हम बोल तो सही रही होते हैं लेकिन उसमें sentence words जो होते हैं वो हम सही नहीं बोलते हैं जैसे मैंने सेब खाना है इस वाक्या में मैंने शब्द क प्रियोग गलत है मैंने किस थानपर मुझे शब्द का प्रियोग होना चाहिए इस वाक्या का सही रूप इस परकार से होगा मुझे सेब खाना है अब हमारे सामने समस्या आती है कि हमें यह कैसे पताचले कि कौन सी बाशा शुद है और कौन सी बाशा अशुद यह कार्या व्याकरन करता है यानि हमेशा क्या problem face करनी पड़ती है कि जब हम गलत sentence बोल देते हैं हम तो यह सोचते हैं कि हमने अपनी बात सामने वाले को समझा दी है लेकिन क्या होता है कि वो बात हम गलत व्याकरन यूज़ करते हैं व्याकरन भाषा को निकारता है यानि व्याकरन हमें कोई भी भाषा, sentence जो भी होगा उसे बोलने में, उसे सुधारने में सुनने में मदद करता है Thank you